स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी यूट्यूब चैनल iLawTalks पर। दोस्तों, आज का हमारा विषय कोर्ट मैरिज से संबंधित है। बहुत से लोग हैं जो कोर्ट मैरिज करना तो चाहते हैं, लेकिन उन्हें कोर्ट मैरिज की पूरी प्रोसेस पता नहीं होती है और यही वजह है कि वो कोर्ट मैरिज नहीं कर पाते हैं या कई बार वो ऐसे लोगों के जुंगल में फंस जाते हैं जो इनसे बहुत अधिक अमाउंट ले लेता है कोर्ट मैरिज करवाने के नाम से। आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं लेकिन प्रोसेस को नहीं जानते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अभी तक जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर उन्हें मेरे चैनल पर अपलोड किए गए वीडियो पसंद आते हैं, उनके लिए उपयोगी हैं, तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक तुरंत पहुंच जाए। आज का हमारा विषय है कोर्ट, क्या आप कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं? तो जानिए इस वीडियो के माध्यम से कोर्ट मैरिज की पूरी प्रोसेस। कोर्ट मैरिज की जो प्रक्रिया है पूरे भारत में एक समान है और यह किसके अंतर्गत शासित होता है, तो विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के अंतर्गत कोर्ट मैरिज आती है। विशेष विवाह अधिनियम आप सब लोगों को पता होगा, ये एक ऐसा अधिनियम है जिसमें किसी भी धर्म के, किसी भी जात के या एक ही धर्म के लोग जो हैं विवाह को कर सकते हैं। इस अधिनियम के द्वारा विभिन्न धर्म के स्त्री पुरुष नागरिक और एक ही धर्म के स्त्री पुरुष भी रस्मों रिवाजों के बदले कोर्ट मैरिज का चुनाव कर सकते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि सभी के धर्म में विवाह की एक प्रोसेस होती है जो तीन से चार दिन की होती है। पुराने ज़माने में तो इक्कीस दिन, ग्यारह दिन ऐसे दिन उनके डिसाइड थे, डिसाइडेड होते थे। और अगर हम वर्तमान की बात करें तो भी हमारी जो धार्मिक क्रियाएं हैं विवाह की, जो रस्म रिवाज है, उनको निभाने में कम से कम हमें तीन से चार दिन तो विवाह में लग ही जाते हैं और इसमें जो हमारा धन और समय खर्च होता है सो अलग। तो अधिकतर लोग जो हैं वो अब कोर्ट मैरिज करने की तरफ आ रहे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि कोर्ट मैरिज जो है वो कम समय में और कम खर्चीली है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि कोर्ट मैरिज की शर्तें क्या-क्या हैं।
विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौपन अध्याय दो धारा चार, इसके अनुसार इस विवाह में यानी कि कोर्ट मैरिज में शामिल होने के लिए कुछ शर्तों का पालन करना आवश्यक है। पहली, कोई पूर्व विवाह न हो। विवाह में शामिल होने वाले दोनों पक्ष यानी कि लड़का और लड़की, इनकी पहले शादी ना हुई हो या पहली शादी से जुड़े पति या पत्नी जीवित ना हो, साथ ही कोई पूर्व विवाह वैध ना हो, यानी कि आ, सिंपल सा इसमें है कि उसकी किसी की भी विवाहित पत्नी या पति नहीं होना चाहिए। अगर पत्नी या पति मर चुके हैं या फिर तलाक हो चुका है तो वो लोग कर सकते हैं कोर्ट मैरिज। दूसरा, वैध सहमति। दोनों पक्षों की वैध सहमति देने के लिए सक्षम होना चाहिए। दोनों पक्षों को स्वेच्छा से इस विवाह में शामिल होना चाहिए। फिर तीसरा है आयु। कोर्ट मैरिज करने की उम्र है वो कितनी होनी चाहिए? तो कोर्ट मैरिज करने के लिए पुरुष की आयु 21 वर्ष से ज़्यादा तथा महिला की 18 वर्ष से ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि 21 और 18। अब चौथा इसकी जो मुख्य शर्त है वो ये है कि प्रसव के लिए योग्य, यानी कि दोनों पक्षों का संतान की उत्पत्ति के लिए शारीरिक रूप से योग्य होना ज़रूरी है। हाँ, अगर एक अयोग्य है और दूसरा उसकी इस अयोग्यता को स्वीकार कर लेता है तो ये विवाह तब भी वैलिड होगा, लेकिन एक शर्त के रूप में ये है कि दोनों पक्ष एक दूसरे से छुपाते हुए ये विवाह करते हैं कि वह शारीरिक रूप से योग्य हैं, संतान को पैदा कर सकते हैं, तो फिर ये विवाह जो है वो इसकी एक शर्त आपने जो है वो नहीं मानी है। अगला है निषिद्ध संबंध। इसकी जो अनुसूची है उसके एक के अनुसार दोनों पक्षों का निषिद्ध संबंधों की सीमा से बाहर होना ज़रूरी है। निषिद्ध संबंध इसमें वही है जो कि जो आपके व्यक्तिगत विधि में बताए गए हैं, यानी कि हिंदू विधि और मुस्लिम विधि या कोई अन्य विधि में ऐसे संबंध बताए गए हैं जिनमें शादी नहीं हो सकती है, तो उन संबंधों को छोड़ के। हालाँकि किसी एक धर्म की परंपराएँ अगर अनुमति देती हो तो फिर विवाह मान्य हो जाएगा। अब हम बात करते हैं कोर्ट मैरिज की प्रोसेस की। अगर आप कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं और आप कोर्ट मैरिज करने जा रहे हैं तो आपको क्या-क्या प्रोसेस अपनानी होगी। तो हमने इसकी जो प्रोसेस है इसको छह भागों में विभाजित किया है समझाने के लिए। पहला, कोर्ट मैरिज की जो प्रोसेस है, प्रक्रिया है, उसका पहला स्टेप है प्रायोजित विवाह की सूचना या आवेदन।
कोर्ट में विवाह करने के लिए सर्वप्रथम ज़िले के विवाह अधिकारी को सूचित किया जाना चाहिए। जो भी आपके ज़िले में विवाह अधिकारी है उसको आप सूचना देंगे। आप सूचना किसके द्वारा दी जानी चाहिए? विवाह में शामिल होने वाले पक्षों द्वारा लिखित सूचना दी जानी चाहिए। विवाह में शामिल होने वाले मतलब कि लड़का और लड़की। फिर है सूचना किसे दी जानी चाहिए? सूचना उस ज़िले के विवाह अधिकारी को दी जाएगी जिसमें कम से कम एक पक्ष ने सूचना की तारीख से एक महीने पहले तक शहर में निवास किया हो। यानी आप जो उस जहाँ जिस भी ज़िले में विवाह करना चाहते हैं वहाँ का जो विवाह अधिकारी है उसको आप सूचना देंगे। और सूचना का मतलब क्या है? एक आवेदन। तो वो आप कहाँ देंगे? तो विवाह अधिकारी को देंगे। और जिस शहर में आप विवाह करना चाहते हैं तो सूचना देने के ता, तारीख से एक महीने पहले आप उस शहर में निवास करते हो, ये आपको दिखाना होगा। इसको मैं आपको एग्जाम्पल से बता देती हूँ। यदि पुरुष और महिला मुंबई में रहते हैं और दिल्ली में विवाह करना चाहते हैं तो उनमें से किसी एक को सूचना की तारीख से तीस दिन पहले दिल्ली में निवास करना अनिवार्य होगा। अब सूचना का स्वरूप है वो कैसा होगा? तो सूचना का स्वरूप अनुसूची दो के अधिनियम के अनुसार होनी चाहिए, जिसके साथ आयु और निवास का प्रमाण पत्र दस्तावेज भी संलग्न होना चाहिए। देखिए, सूचना के स्वरूप की अगर हम बात करें, यानी कि आप, मैंने ये कहा है कि आप सूचना दोगे शादी की, किसको? जिला अधि, जिला विवाह अधिकारी को। तो सूचना कैसे दोगे? तो उसका एक प्रारूप बना हुआ है, यानी कि एक फॉर्म है जिसको आपको फिल करके उनको देना है और उसके साथ आपको अपनी आयु और निवास का प्रमाण पत्र के दस्तावेजों को भी लगाना है। ये हो गई हमारी पहली प्रोसेस। अब हम बात करते हैं हमारी सेकंड प्रोसेस की, कोर्ट मैरिज की प्रक्रिया टू। सूचना दे दी आपने सूचना अधिकारी को, जो विवाह का अधिकारी है उसको आपने सूचना दे दी कि हमको शादी करनी है। सूचना का प्रकाशन, सूचना कौन प्रकाशित करता है? जिले का विवाह अधिकारी जो है जिसके सामने सूचना जारी की गई थी वही सूचना को प्रकाशित करेगा। यानी आप जो कह रहे हो जाके कि हमको शादी करनी है तो उस शादी की एक सूचना जो है वो विवाह अधिकारी जारी करेगा। सूचना वो कहाँ प्रकाशित की जाएगी? सूचना की एक प्रति कार्यालय में एक विशिष्ट स्थान पर तथा एक प्रति उस जिला कार्यालय में जहाँ विवाह पक्ष स्थायी रूप से निवासित है, अगर कोई है तो प्रकाशित की जाएगी। यानी एक नोटिस लगाया जाएगा और उसमें ये लिखा जाएगा कि ये महिला है, ये पुरुष है, ये दोनों एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं, अगर किसी को आपत्ति है तो वह आकर अपनी आपत्ति को दर्ज कराएँ। तो ये सूचना वो कहाँ लगाएँगे? एक वहाँ जहाँ आपने आवेदन दिया है और एक वहाँ जहाँ पर कि अगर आप निवास करते हो। जैसे कि अभी मैंने बताया था कि बम्बई के जोड़ा था, दिल्ली में शादी करना चाहता था तो तीस दिन पहले दिल्ली में आ गया था तो एक सूचना कहाँ लग जाएगी दिल्ली में और एक सूचना लग जाएगी बम्बई में जहाँ पर कि वो रहते हैं। अब कोर्ट मैरिज की थर्ड प्रोसेस की बात करते हैं, स्टेप तीन यानी कि कोर्ट मैरिज की तीसरी प्रक्रिया, विवाह में आपत्तियाँ। सबसे पहले हमने सूचना दे दी विवाह अधिकारी को, विवाह अधिकारी ने हमारी सूचना का प्रकाशन कर दिया कि किसी को ऐतराज़ है तो वो आए और आके अपनी ऐतराज़ को बताए। फिर विवाह में आपत्तियाँ आ गई तो आपत्ति कौन प्रस्तुत कर सकता है? अगर किसी को इस विवाह से प्रॉब्लम है तो कौन है जो कि इनकी प्रॉब्लम को, इनकी आपत्तियों को प्रस्तुत करेगा? तो कोई भी। अर्थात अध्याय दो अधिनियम के अनुभाग चार में सूचीबद्ध, यानी इन्होंने एक सूची दे रखी है जो विशेष विवाह अधिनियम है उसके अध्याय दो में वो एक सूची दे रखी है जिसके अंदर ये बताया गया है कि ये ये व्यक्ति जो है वो आपत्ति ले सकते हैं। तो सूचीबद्ध आधारों पर कोई भी व्यक्ति विवाह में आपत्ति प्रस्तुत कर सकता है। ज़्यादातर मामलों में विवाह अधिकारी को आपत्ति की जांच करना ज़रूरी होता है। अगर आपत्ति आ जाती है तो विवाह अधिकारी जो है वो आपत्ति की जांच कर लेगा और जो इसके आधार है आपत्ति के, किन आधारों पर आप आपत्ति ले सकते हैं वो भी अध्याय दो में दिया हुआ है। आपत्ति कहाँ प्रस्तुत की जाएगी? अगर किसी को कोई आपत्ति है तो संबंधित जिले के विवाह अधिकारी के सामने आपत्ति को प्रस्तुत किया जाएगा। आपत्ति के आधार क्या है? यानी कि अगर कोई आपत्ति ले रहा है किस आधार पर ले सकता है, तो उन्होंने शर्तें और ये सब इस अधिनियम में जो विशेष विवाह अधिनियम है उसके अध्याय दो अनुभाग चार में एक सूची लगा रखी है, उसमें उन्होंने दे रखा है कि किन किन आधारों पर आप आपत्ति ले सकते हैं। यदि आपत्ति स्वीकार हो तो उसके क्या परिणाम होगा, यानी कि विवाह अधिकारी ने आपने जो आपत्ति लगाई है और विवाह अधिकारी को लगता है कि आपत्ति सही है, इसका निराकरण करना चाहिए पहले, उसके बाद शादी होगी, तो आपत्ति प्रस्तुत करने के तीस दिन के भीतर विवाह अधिकारी को जांच पड़ताल करना जरूरी है। यदि प्रस्तुत आपत्तियों को सही पाया गया तो विवाह संपन्न नहीं होगा। स्वीकार की गई आपत्तियों पर क्या उपाय है? अगर आपत्तियों को स्वीकार कर लेता है तो फिर स्वीकार की गई आपत्तियों पर कोई भी पक्ष अपील दर्ज कर सकता है। यानी कि अगर विवाह अधिकारी ने उन आपत्तियों को स्वीकार कर लिया, स्वीकार कर लिया यानी कि विवाह संपन्न नहीं होगा, तो फिर पक्ष क्या कर सकता है? पक्षकार वो अपील दर्ज करा सकते हैं उनके खिलाफ। अब अपील जो है वो किसके पास दर्ज की जा सकती है? तो अपील आपके स्थानीय न्यायालय में। अब स्थानीय न्यायालय का यहाँ क्या मतलब है कि जिस जगह आप निवास करते हैं आप वहाँ पर इसकी अपील कर सकते हैं। विवाह अधिकारी के अधिकार क्षेत्र में दर्ज की जा सकती है, यानी कि अपील आपके स्थानीय जिला न्यायालय में विवाह अधिकारी के अधिकार क्षेत्र में दर्ज की जा सकती है। अपील कब दर्ज की जा सकती है? आपत्ति स्वीकार होने के 30 दिन के भीतर अपील दर्ज की जा सकती है। कोर्ट मैरिज की चौथी प्रोसेस की हम बात करते हैं, घोषणा पर हस्ताक्षर। घोषणा पर कौन हस्ताक्षर करता है? दोनों पक्ष और तीन गवाह, यानी कि जब आपकी कोर्ट मैरिज हो जाती है, किसी प्रकार की कोई आपत्ति नहीं होती है, तो फिर इसका मतलब है कि सीधे सीधे शादी हो जाएगी। शादी हो जाएगी तो उसमें क्या प्रोसेस है? तो दो नौ पक्ष होंगे, यानी कि लड़का और लड़की, और साथ में होंगे तीन गवाह, और विवाह अधिकारी की उपस्थिति में घोषणा पर हस्ताक्षर करते हैं और विवाह अधिकारी भी घोषणा को प्रति हस्ताक्षरित करेगा, यानी कि दो गवाह चाहिए और साथ ही साथ विवाह अधिकारी के सिग्नेचर चाहिए। घोषणा का लेख और प्रारूप कैसा होगा, क्या होगा? घोषणा का प्रारूप अधिनियम की अनुसूची थर्ड में बताया गया है। अब हम इसकी अगली स्टेप की बात करते हैं, कोर्ट मैरिज प्रक्रिया पाँच। इसमें हम बात करते हैं विवाह के स्थान की। विवाह का स्थान विवाह अधिकारी का कार्यालय होगा या फिर विवाह अधिकारी के कार्यालय से उचित दूरी के भीतर किसी भी जगह पर विवाह का स्थान निश्चित किया जा सकता है। विवाह के फॉर्म की अगर हम बात करें तो विवाह पक्ष का चुना हुआ कोई भी फॉर्म स्वीकार किया जा सकता है, लेकिन विवाह अधिकारी की उपस्थिति में वर और वधू को ये शब्द कहना ज़रूरी है कि वह एक दूसरे से आपसी सहमति से शादी करना चाहते हैं। अब बात करते हैं हम कोर्ट मैरिज की प्रक्रिया छः की। सर्टिफिकेट ऑफ मैरिज, विवाह का प्रमाण पत्र। इस बीच विवाह अधिकारी विवाह प्रमाण पत्र पुस्तिका में अधिनियम की अनुसूची चार में निर्दिष्ट रूप में एक प्रमाण पत्र दर्ज करता है। यदि दोनों पक्षों और तीन गवाहों द्वारा हस्ताक्षर कर दिए जाते हैं तो ऐसा प्रमाण पत्र अदालत के विवाह का निर्णायक प्रमाण होता है। शादी का प्रमाण पत्र कैसा होगा? तो इस प्रकार का होगा। शादी का प्रमाण पत्र में विवाह अधिकारी उसके द्वारा प्रमाणित करता है कि जो भी दिनांक होगी और दिन होगा वो डालेगा। फिर दूल्हा और दुल्हन मेरे सामने उपस्थित हुए, उनमें से प्रत्येक ने मेरी उपस्थिति में और तीन गवाहों की उपस्थिति में जिन्होंने यहाँ पर हस्ताक्षर किए हैं ने धारा 11 के लिए आवश्यक घोषणाएँ की और इस अधिनियम के तहत मेरी उपस्थिति में उनके बीच एक विवाह की घोषणा की गई थी। उसके बाद वह हस्ताक्षर करेगा, सील लगाएगा और वो प्रमाण पत्र उनको सौंप देगा।
कोर्ट मैरिज के लिए क्या आवश्यक दस्तावेज है? अगर आप कोर्ट मैरिज करने के लिए जा रहे हैं तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना होंगे? पहला, कंप्लीट आवेदन पत्र और जो भी अनिवार्य शुल्क उनका होगा वो, लड़का लड़की यानी कि दूल्हा दुल्हन के पासपोर्ट साइज के चार चार फोटो, चार लड़की के और चार लड़के के, पहचान प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र अथवा टेंथ की मार्कशीट। वो कि इसलिए कि ये देखा जाएगा कि लड़का और लड़की 18 और 21 के हैं या नहीं है। शपथ पत्र जिसमें ये सबूत होगा कि दूल्हा दुल्हन में कोई भी किसी भी अवैध रिश्ते में नहीं है। फिर गवाहों की फ़ोटो और पैन कार्ड, जो गवाहों को आप लेके जा रहे हैं उन गवाहों की फ़ोटो भी और उन गवाहों के पैन कार्ड भी साथ लेके जाना है। और पहचान के लिए आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस जैसा कोई भी दस्तावेज। कोर्ट मैरिज की फ़ीस की अगर हम बात करें तो कोर्ट मैरिज की जो फ़ीस है, चूँकि विवाह पंजीकरण की ये प्रक्रिया जैसा कि आपने देखा होगा कि काफ़ी लंबी है और इस प्रक्रिया के लिए अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग शुल्क निर्धारित किए गए हैं, यानी इसका कोई निश्चित शुल्क नहीं है। हालांकि इस तरीके से विवाह करने की जो न्यूनतम फीस है वो एक हज़ार रुपये है, लेकिन अन्य औपचारिकता जैसे कागजी कार्रवाई, वकील की फ़ीस और जो आपको शपथ पत्र बनवाना है, इन सारी व्यवस्था करने में दस से बीस हज़ार रुपये तक का खर्च आ जाता है। तो लगभग आपके इतने पैसे जो हैं वो खर्च हो जाते हैं। तो अगर आप कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं तो आप इस पूरी प्रोसेस को समझ लीजिए और उसके पश्चात आप कोर्ट मैरिज के लिए जाएं, ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर आपको iLawTalks चैनल के वीडियोस पसंद आते हैं तो आप इसको लाइक करिए, अधिक से अधिक लोगों को इसको शेयर कीजिए और साथ ही साथ आप कमेंट्स भी कीजिए। मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।